दूसरा, गंगा का मैदान। इस मैदान का निर्माण गंगा एवं उसकी सहायक नदियों यमुना, घाघरा, गंडक, कोसी आदि के द्वारा बहाकर लाई गई कांप मिट्टी के जमाव से हुआ है। इसका विस्तार दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल के बहुत बड़े भाग पर है। इस मैदान में भूमिगत जल कम गहराई पर मिलता है। मैदान में मानसूनी हवाओं द्वारा भरपूर वर्षा होती है। सिंचाई सुविधाओं का विस्तार गंगा और यमुना के पश्चिमी मैदान में अधिक है। इससे साल में एक से अधिक फ़सलें ली जाती हैं, जिसे गहन कृषि कहते हैं। इसलिए यह क्षेत्र सघन आबादी वाला क्षेत्र है। इस मैदान में मेरठ, दिल्ली, मथुरा, आगरा, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, वाराणसी, पटना, कोलकाता आदि नगरों का विकास हुआ है। नदियों द्वारा बहाकर लाए गए अवसादों के निक्षेपों, निक्षेप यानी जमाव के आधार पर विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियाँ बनती हैं। मिट्टी के निक्षेप के आधार पर इस मैदान को निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। भाबर, तराई, बांगर और खादर। भाबर, शिवालिक की तलहटी में नदियाँ पर्वत से नीचे उतरते समय छोटे बड़े चट्टानी टुकड़ों का जमाव कर देती है। इस भूआकृति को भाबर कहते हैं। इस क्षेत्र में पानी पत्थरों के जमाव के नीचे से बहता है। तराई, भाबर प्रदेश में विलुप्त हुई नदियाँ मैदानी भागों में पुनः दिखाई देने लगती हैं और उसका जल अधिक विस्तृत क्षेत्र में फैल जाता है, जिससे यह क्षेत्र दलदली बन जाता है। इसे तराई कहते हैं। स्वतंत्रता के बाद इस क्षेत्र में कृषि का विकास हुआ। बांगर, उत्तरी मैदान का बड़ा भाग जो पुराने जलोढ़ से बना है, यहाँ बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता है, इसे बांगर कहते हैं। यह मैदान कम उपजाऊ है, यहाँ मोटे अनाज की खेती होती है। खादर, वर्षा काल में नदियाँ बाढ़ के मैदान में प्रतिवर्ष नवीन कांप मिट्टी का निक्षेप करती हैं। इन निक्षेपों को खादर कहते हैं। यह अत्यधिक उपजाऊ क्षेत्र है। इस मिट्टी का विस्तार पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार व पश्चिम बंगाल में है। यहाँ गन्ना, गेहूँ, धान, जूट, दलहन, तिलहन की खेती अधिक होती है। गोखुर झील। गोखुर झील का निर्माण नदी मोड़ से होता है। जब कभी बाढ़ आती है तो नदी अपने घुमावदार विसर्प मार्ग को छोड़कर सीधे मार्ग से प्रवाहित होने लगती है।
इस तरह के घुमावदार छूटे हुए भाग में जल भर जाता है, जिसे छाड़न झील कहते हैं। इसकी आकृति गाय के खुर के समान होने के कारण इसे गोखुर झील भी कहते हैं। तीसरा, ब्रह्मपुत्र का मैदान। यह मैदान देश के पूर्वी राज्य असम में स्थित ब्रह्मपुत्र नदी के दोनों ओर एक सकरी पट्टी के रूप में सदिया से धुबरी तक फैला है। इस मैदान का निर्माण ब्रह्मपुत्र एवं उसकी सहायक नदियों द्वारा लाई गई काप मिट्टी के जमाव से हुआ है। यह मैदान बहुत उपजाऊ है। यहाँ वर्षा अधिक होती है, इसलिए इस मैदान में जूट एवं चावल अधिक पैदा किया जाता है। इस मैदान की ऊपरी ढलानों पर चाय के बड़े बड़े बागान हैं। ब्रह्मपुत्र एवं उसकी सहायक नदियों में बाढ़ अधिक आने तथा नदी मार्ग में अवसाद के जमाव के कारण यह नदी अनेक शाखाओं में बढ़ जाती है। नदी मार्ग में अवरोध के कारण अनेक द्वीप बन गए हैं, जिसे नदीय द्वीप कहा जाता है। इस मैदान का प्रमुख नगर गुवाहाटी है। गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी दोनों मिलकर पश्चिम बंगाल में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं, जिसे सुंदरवन डेल्टा के नाम से जानते हैं। यह दलदली क्षेत्र है। यहाँ सुंदरी वृक्ष अधिक मिलते हैं, जिसके नाम पर इस डेल्टा का नामकरण हुआ है। डेल्टा सागर में मिलने के पूर्व नदी वृद्धावस्था में होती है। यहाँ नदी का ढाल अत्यंत मंद तथा जल का वेग भी कम होता है। इससे नदी में अवसाद वहन की क्षमता कम होती है। अतएव नदी अपने साथ बहाकर लाए हुए अवसाद, मलबा को अपने पाट पर जमा करने लगती है। कुछ समय बाद मार्ग अवरुद्ध होने के कारण वह कई शाखाओं में बंटकर समुद्र तक पहुंचती है। इस तरह नदी द्वारा निर्मित त्रिभुजाकार स्थलाकृति को डेल्टा कहते हैं।